Hello student, welcome back in hashtag RGS video. Uh, this lecture I think uh, lecture number 5. Okay, in this lecture we discuss about the argument of modulus in complex number. Man complex number में ये हमने इलेवेंथ में पढ़ा है, आर्गुमेंट कैसे निकालते हैं, ठीक है ना। तो आइए हम उस पर डिस्कस करते हैं। Let start. Okay, तो ये थ्योरम फर्स्ट थ्योरम है जो कि हमें प्रूव करना है argument Z one Z two equal to argument of Z one plus argument of Z two. अब ये आर्गुमेंट होता क्या है ये तो पहले आपको कंफर्म कर देते हैं। तो आर्गुमेंट आपने क्लास इलेवन पढ़ा हुआ है, कुछ नहीं है आर्गुमेंट। अगर मान लो z equal to x plus i y, ये वेरिएबल फॉर्म में दिया है, ठीक है ना, complex variable form. तो हम याद होगा आपको वीडियो सेकंड या वीडियो थर्ड में हम आपको प्रूफ कराए होंगे पोलर फॉर्म में कैसे लिखते हैं, ठीक है। और उसमें हम आपको निकाला होगा theta equal to tan inverse x upon y. तो यही थीटा जो एंगल जो बनता है, एंगल को ही हम बोलते हैं आर्गुमेंट, ठीक है ना। अगर मान लो दिया हो <clears throat> x z equal to R E के पावर आई थीटा, ये किस फॉर्म में है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, तो इसका आर्गुमेंट क्या होगा, आर्गुमेंट ऑफ जेड, यानी जेड का आर्गुमेंट क्या होगा, सिर्फ थीटा होगा। एंगल की बात कर रहे हैं हम, ठीक है ना। आर्गुमेंट ऑफ जेड मतलब इस कॉम्प्लेक्स नंबर के थीटा जितना होगा वही आर्गुमेंट होगा, ठीक है ना। और ये फार्मूला होता है किसी नंबर का, मतलब दे दे इस फॉर्म में और बोले कि इसका आर्गुमेंट क्या होगा, तो आप ऐसे निकाल सकते हो। टेन इनवर्स है, सॉरी, ये theta equal to tan inverse x upon y. तो हम स्टार्ट करते हैं। पहले तो हमें जेड वन और जेड टू लेना है। जेड वन और जेड टू हमें दिख रहा है साफ साफ कि हमें दो ठे लेना पड़ेगा, जेड वन और Z two. Let Z one equal to R one E के पावर आई थीटा, हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लेंगे, और जेड टू भी लेंगे हम लोग, Z two equal to R two E power i theta two. ये हमारा एक्सपोनेंशियल फॉर्म हो गया। ओके, मीन्स हमने दो ठे जेड वन और जेड टू लिया, हमें तो साफ साफ दिख रहा है जेड वन जेड टू लेंगे तभी तो होगा। तो एक्सपोनेंशियल फॉर्म हम लेंगे क्योंकि आर्गुमेंट जो होता है थीटा के इक्वल होता है। ओके, तब इसका आर्गुमेंट लेंगे तो आर्गुमेंट क्या होगा, so argument of Z one, Z one का आर्गुमेंट क्या होगा, theta one, and argument of Z two theta two. Z one का आर्गुमेंट थीटा वन और जेड टू का आर्गुमेंट थीटा टू, सिंपली हम ये ले लेंगे। अब हमें क्या करना है, जेड वन और जेड टू को पहले मॉड में, सॉरी मॉड में लेना है और फिर आर्गुमेंट इसका निकाल देना है। तो पहले जेड वन और जेड टू को मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाइंग, ये इक्वेशन फर्स्ट है और ये इक्वेशन सेकंड कंसिडर कर लो। Then multiplying equation first and equation second, तो इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड को मल्टीप्लाई करेंगे, it's we written that Z one Z two equal to R one R two E के पावर आई। अब देखो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो theta one plus theta two जुड़ जाएगा, तो ई के power theta one plus theta two. Okay, अब यहाँ पे देखो ध्यान से देखो, हमने जेड वन जेड टू को मल्टीप्लाई किया तो क्या मिल गया, R one R two E के power I theta one plus theta two. अब जब इसका आर्गुमेंट निकालेंगे हम, जैसे यहाँ पे जेड वन था आर वन ई के पावर आई थीटा वन, तो इसका आर्गुमेंट निकाले तो क्या हुआ था, थीटा वन हुआ था सिर्फ, और जेड टू का आर्गुमेंट निकाले तो क्या आया था, थीटा टू आया था। तो ये भी मान लो एक कॉम्प्लेक्स नंबर है बड़ा वाला जेड, और हमारे पास ये है, तो इसका आर्गुमेंट क्या होगा, theta one plus theta two के बराबर होगा। तो argument of Z one Z two equal to theta one plus theta two. बात समझ में आई? कोई बात नहीं, लिखेंगे तो समझ में आ जाएगा। यानी हमने लिखा आर्गुमेंट जेड वन, सॉरी, ओहो क्या हो गया, हाँ, Z one Z two equal to theta one plus theta two के बराबर होगा, सिंपल। जैसे यहाँ पे जेड वन बराबर ई के पावर आई थीटा था, तो इसका आर्गुमेंट लिए थे तो सिर्फ थीटा हो गया था आर्गुमेंट ऑफ जेड, वैसे ही आर्गुमेंट ऑफ इसका लेंगे तो theta one plus theta two हो जाएगा, सिंपल। अब इस थीटा वन थीटा टू, अब देखो थीटा वन किसके बराबर था, थीटा वन किसके बराबर था, थीटा वन बराबर था आर्गुमेंट ऑफ जेड वन, और थीटा टू क्या किसके बराबर था, आर्गुमेंट ऑफ जेड टू। अब simple we put that the theta one value and theta two value है, तब थीटा वन और थीटा टू का वैल्यू पुट कर देंगे हम, तो थीटा वन का पुट करेंगे तो क्या मिल जाएगा, argument of Z one mod plus argument of Z two, ये हम प्रूफ हो गया, ठीक है ना, समझ में आया ना, बस इतना ही प्रूफ करना है। Argument of Z one Z two, ये हमारा प्रूफ हो गया। अब देखो एक और इसमें प्रॉपर्टी आती है, पूछता है क्वेश्चन कि प्रूफ, ये सेकंड प्रॉपर्टी है, थ्योरम है सॉरी, इसी में सेकंड थ्योरम पूछता है Z one upon Z two का mod argument mod sorry argument Z one upon Z two equal to argument of Z one minus sorry यहाँ पे minus argument of Z two, ये सेकंड थ्योरम है, ठीक है ना, ये सही, ये भी पूछता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों साथ में पूछता है। कुछ नहीं करना है, सिंपल, बस हमें पता है कि आर्गुमेंट ऑफ जेड वन बराबर, वैसे इसमें भी लेंगे जेड वन ई के पावर आर ई के पावर आई थीटा, और लेंगे Z two equal to R E के power sorry R one and R two E के पावर आई थीटा। अब आर्गुमेंट ऑफ जेड वन क्या होगा, आप अब समझदार हो गए, बता सकते हैं, थीटा थीटा वन, और आर्गुमेंट ऑफ जेड टू क्या होगा, थीटा टू। अब हमें सिंपली दिख रहा है कि Z one upon Z two करना है, it's mean be dividing the Z one and Z two. Z one को डिवाइड करेंगे बाई जेड टू से, तो Z one upon Z two करेंगे तो हमें मिल जाएगा आर वन ई के power I theta one upon R one E के पावर आई थीटा टू। तो R one upon R two, sorry R one upon R two, E theta one, E को पावर आई थीटा टू को जब ऊपर लेके जाएंगे तो निगेटिव हो जाएगा, सिंपल। ई के पावर आई हम लिख सकते हैं इसे theta one minus theta two, जब ये ऊपर जाएगा तो निगेटिव डिवाइडेड में है, तो we return this in this form theta one minus theta two. अब देखो आर्गुमेंट ले लेंगे हम इसका, argument of Z one upon Z two mod. जो आर्गुमेंट लेंगे तो सिर्फ एंगल यहाँ पे पुट कर देंगे, एंगल पुट करेंगे theta one minus theta two. अब थीटा वन और थीटा टू हमें पता है कि इसके बराबर है, आर्गुमेंट ऑफ जेड वन के बराबर minus argument of Z two. हो गया प्रूफ। ये हमें प्रूफ करना था, argument of Z one upon Z two equal to argument of Z one minus argument of Z two. ये हमारा थ्योरम प्रूफ हो गया।